इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप Instagram पर Reels वीडियो पोस्ट कर रहे हैं और अगर आपका Reels फोस्ट नहीं हो रहा है कुछ इस पहली गार से आपका जो application है अगर आप जैसे पोस्ट कर रहे हैं वो close हो जा रहा है तो आप कैसे इंस्टाग्राम पर रिल्स पोस्ट कर सकते हैं वही मैं आपको बताने वारा हूँ वीडियो आप सभी के लिए यह फूल हो सकता है इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा चारल पर पहली वारा है सब्सक्राइब करके बैल नोटिफिक्शन को आपको मिल सके देखे दोस्तों सबसे पहले तो मैं अपने इंस्टाग्राम अप्लिकेशन को यहां पर क्लोज कर लिया आप देख सकते हैं यहां पर मैंने इंस्टाग्राम अप्लिकेशन को आपन गिया अभी दोस्तों अगर हम कोई भी Reels वीडियो पोस्ट करने की कौसिस कर रहा है तो दोस्तों वो पोस्ट नहीं हो पारा है मैं आपके सामने आपको दिखा रहा हूँ आप दिख सकते हैं यहाँ पे मैंने प्लेस वाले आइकन पे क्लिक किया तो मैंने इस image को ले लिया, आप दिख सकते हैं, यह image हमने select किया, अभी आप दिख सकते हैं, यह आप जो भी add करना चाहते हैं, इसमें आप text कर सकते हैं, music add कर सकते हैं, effect add कर सकते हैं, next button पर हम click कर रहे हैं, अभी देख सकते हैं, यह problem आ जा रहा है, instagram keeps stopping, और कुछ इस पकार से अगर आप भी instagram पर reals video post कर रहे हैं, और यह आपका problem आ रहा है, कि instagram reals stopping, तो आप कैसे दोस्तों instagram पर reals video post कर पाएंगे, वह ही आपको इस video के माई थमसी बताऊंगा, तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है, कि आपको अपने instagram application पर long press करके रखना है, कुछ इस प् और clear data, दोनों को आपको clear कर लेना है, ठीक है, यह कर लेने के बाद google play store में जाना है, search करना है, instagram, आप देख सकते हैं, मैंने instagram search किया, उसके बाद आपको instagram application को update कर लेना है, आप देख सकते हैं, अपडेट आज रुका है, तो कुछ इस परकार से आप अपने instagram को update कर लेजे, दोस्तों, आपके instagram application को clear कैसे clear data करने से पहले, आप अपना instagram account का id password जरूर note करके रख लेजेगा, क्योंकि बहुत सारे users को पता नहीं होता, यानि याद नहीं रहता है, उसका password फिर दीकत होता है, तो मैं आपको इस वीडियो में पहले ही बता दिया हूँ, कि आपको अपना id पासपर नहीं जानते कैसे पता कर सकते हैं, तो इस topic पर already channel पर video है, तो video आप हमारे channel में जाकर के video section में देख सकते हैं, यहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा, चलिए अभी हमारा application instagram का, वो update हो गया है, open के option पे click करेंगे, और आप देख सकते हैं, जो हमारा instagram application है, इसे हम login करने के लिए कहा जा रहा है, तो चलिए दूस्तों कोई भी एक account को यहाँ से हम select कर लेते हैं, और select करने के बाद हम इसे login कर लेते हैं, तो आप देख सकते हैं, हमारा account login हो चुका है, अभी हम इसमें allow करेंगे, उसके बाद plus वाले icon पे click करेंगे, उसको बाद फिर से allow करें तो जो जो आपको permission मांग रहा है, permission दें दीजिएगा, Reels के option पे click करेंगे, अब हमें दोस्तों जो भी यहाँ पे हमें post करना है, वो post को हम select कर लेंगे, जैसे कि आप दीख सकते हैं, मैं इस Reels को post करूँगा, songs के साथ, तो music पी option में जाएंगे, और यहाँ पी कोई भी एक song आप दीख सकते हैं, मैं इस song को add कर लिया है, आप चाहे तो text वगरा add कर सकते हैं, आप simply next के button पे click करेंगे, और यहाँ पे दोस्तों हम कुछ भी लिख देंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ trending Reels, और उसके बाद दोस्तों आप share कर सकते है, share button पे जब आप click करेंगे, आपका Reels post हो जाएगा, ठीक है, तो आप देख सकते हैं friends, यह हमारा Reels post हो रहा है, जैसे यह successfully post हो जाता है, फिर आप देख सकते हैं, यह वाला Reels जो है हमारा post हो चुका है, कुछ इस प्रकार से दोस्तों अगर आपका Instagram में Reels post नहीं हो रहा है, तो आप बहुत ही आसानी से कुछ इस प्रकार से अपने Instagram पर इस वीडियो को upload कर सकते हैं, अगर वीडियो पसंद आया है तो like करिए, अपने दोस्तों के साथ share करिए, हम मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में, thank you, thanks for watching this video.